So hello guys welcome to another vlog तो गाइस आप सब कैसे हो? अच्छे हो गए। तो आज हम लोग यहाँ फिर फिर आए हैं स्टेडियम में घूमने के लिए। मैं और मेरा दोस्त, इसका नाम आप जानते हैं, दीपेंद्र सोनी है। तो राजा जी राजा जी। तो गाइस गाइस ए गाइस गाइस हेलो यार गाइस तो मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ आज कि देखिए गाइस हम हैं मतलब पढ़े लिखे ग्रेजुएट एम कॉम से, ठीक। अब हम जॉब की तलाश में हैं और कंपटीशन एग्ज़ाम का शुरू से नहीं था मेरे को मतलब अंदर से कि मैं कंपटीशन एग्ज़ाम फ़ाइट कर सकता हूँ या फिर मेरे को उस लाइन में जाना चाहिए। अब चलिए मैं चले भी जाता उस लाइन में तो फाइनेंशियल कंडीशन थोड़ा सा नहीं था वो ऐसा कि मैं उस जगह पे जाऊँ मतलब फैमिली सपोर्ट जिसको बोलते हैं ना वो थोड़ा सा ठीक ठाक नहीं था। और अगर मैं वहाँ जाता, खुद से भी कुछ करता तो उस लेवल का मैच्योरिटी नहीं आया था कि मैं अपने से चले जाऊँ, कहीं कोचिंग सेंटर ज्वाइन करूँ, उसके बाद खुद का खर्चा उठाऊँ, कोचिंग सेंटर का खर्चा उठाऊँ और फिर वहाँ रह के मैं तैयारी भी करूँ, वो चीज़ था। और आगे ये था कि या तो फिर मैं कुछ दूसरा करूँ। तो मैंने यूट्यूब चैनल खोला था एक ठे, जिसमें लगभग लगभग छिहत्तर पचहत्तर वीडियो ऐसी कुछ डाल दिया था मैंने। उस वीडियो को डालने के बाद, उस वीडियो डालने के बाद फिर कुछ ऐसा होता है कि अस्सी वीडियो उस वीडियो में दो व्यूज़ हम्म अधिक से अधिक 670 व्यूज़ गए थे और फिर दो व्यूज़, छिहत्तर वीडियो दो व्यूज़, और शायद वो दो ठे मैं ही देख रहा था मेरे को लगता है। तो इतना मेहनत करने के बाद यार छिहत्तर वीडियो पर डे डालने के बाद अगर दो व्यूज़ आता है ना तो फिर वो चीज़ समझ में नहीं आता कि अपने को उस फील्ड में जाना चाहिए। और अगला चीज़ ये है कि अब मेरे को वो चढ़ा है, मतलब ये नहीं था कि इस पर्टिकुलर लाइन में जाना है। अगला चीज़ ये था कि मैं आगे क्या करूँ, अब अब मेरे को क्या करना चाहिए। एज हो चुकी है लगभग लगभग ट्वेंटी फोर प्लस आसपास, तो अब मुझे क्या करना चाहिए।
तो अब बहुत सोचने के बाद, समझने के बाद अचानक से मन में ये आया कि मैं देखता हूँ ज़्यादातर व्लॉगर सौरव जोशी, ठीक, और एलविश यादव, ये दो लोग को मैं बहुत ज़्यादा देखता हूँ। मतलब एलविश यादव को तो खासकर ज़्यादा देखता हूँ। ये लगता है कि इसके जैसा मैं क्यों नहीं। फिर मेरे को पता चलता है कि लोग मेहनत किए हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत किए हैं, तब जाके ये लोग इस पोजीशन पे हैं। और मेरे को लगता है कि मेरे को रिपोर्टर लाइन ज्वाइन करना चाहिए, मतलब न्यूज़ रिपोर्टर ये बन जाऊँ, अब मेरे को लगता है। तो उसी की दिशा में मैं काम कर रहा हूँ कि मतलब कुछ मिल जाए, इंटर्नशिप वगैरह कर लूँ, दिल्ली जाके, नोएडा में भी हो सकता है, कोई न्यूज़ चैनल ज्वाइन कर लूँ, वहाँ कुछ भी काम करूँ, क्योंकि जिम्मेदारियाँ सबको होती हैं और मेरे ऊपर भी। उन जिम्मेदारियों को अच्छे से निभा सकूँ, एक साल में कुछ पैसा कमा सकूँ, इससे कुछ भला हो सके। अपने लिए तो सब कमाते हैं, अपनों के लिए कोई कोई कमाता है, ज़्यादातर तो अपनों के लिए ही कमाते हैं। मैं अपनों के लिए सब कमाते हैं, अपने लिए कोई ही कमाता है। मतलब होता है, खुद भी इंजॉय करते हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन ज़्यादातर ये रहता है कि अपनों के लिए कमाना है यार। तो उसी दिशा में काम चल रहा है। ये मेरा लंबा व्लॉग होगा और कट नहीं होगा इसमें। तो गाइस यही है कि अपनों के लिए कुछ करना है, अपने लिए कुछ करना है और कुछ नहीं बहुत कुछ करना है। ये है, ये है टारगेट। और उसके लिए मेरे को चाहे जो करना पड़े, अब मैं करने के लिए रेडी हूँ। Now I am ready. बहुत ज़्यादा भी एज नहीं हुआ है और बहुत कम भी नहीं है, ठीक। और ऐसी उम्र में अगर आप कुछ ठान लो तो आप ज़रूर कर पाओगे, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है और हर एक को करना चाहिए मेरे को लगता है। तो गाइस यही है, यही आपके लिए मैसेज भी था और खुद के लिए भी मैसेज है कि अब कुछ करना है। तो गाइस यार अभी मैं घर जाके ये करने वाला हूँ कि अपने व्लॉग में मतलब अपना रेज्यूमे बनाऊँगा घर जाके अभी, और एक और एक काम और है, रेज्यूमे के साथ पूरा अटैच करना है फाइल, और न्यूज़ मीडिया चैनल के ईमेल वेबसाइट में जाके मुझे मेल करना है कि मुझे जॉब चाहिए और आपके पास अगर कोई भी जॉब खाली है एज ए रिपोर्टर तो मैं ज्वाइन करना चाहता हूँ।
और यही काम है अभी मेरा घर जाके। तो आज के लिए मैं व्लॉग को यहीं पर करता हूँ एंड। मिलेंगे कल, देखेंगे क्या नया होता है, क्या अपडेट्स आते हैं मेरे लाइफ के, वो आपको ज़रूर देखने को मिलेगा गाइस। क्योंकि मैं पर डे व्लॉगिंग व्लॉगिंग करने का ठान चुका हूँ, ओथ ले चुका हूँ, शपथ ले चुका हूँ। तो यही गाइस, इम्प्रूव होगा व्लॉगिंग, मैं भी इम्प्रूव होऊंगा, आप भी इम्प्रूव हो। कुछ करो आप भी लाइफ में अपने, कुछ भी करो, कुछ अच्छा करो, मेहनत करो, फल ज़रूर मिलेगा। और कभी रुकना नहीं, कभी झुकना नहीं, आगे बढ़ते रहना, बस यही है। इसी के साथ मैं अपने आज के व्लॉग को एंड करता हूँ। तो thank you guys and do subscribe, like and share.